हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। हमेशा की तरह कंटेंट मैं और लेकर के आया हूं। तो आज का कंटेंट गाइस बहुत ही बहुत ही प्रीमियम बोले तो बहुत ही अच्छा है। अच्छा मीन्स ये है कि मैं आज का जो वीडियो है आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा गाइस कि सैमसंग A50 का नेटवर्क सेक्शन मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूँ गाइस। नेटवर्क सेक्शन मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट एंड तक देखिएगा। अगर आप वीडियो को लास्ट एंड तक देखते हैं तो अगर आपको 110% मैं गारंटी देता हूँ गाइस कि आपको ये बहुत मतलब 100% सोल्यूशन मिलने वाला है। मैं नेटवर्क सेक्शन को एक्सप्लेन करने वाला हूं क्योंकि बोर्ड में जब आप जाते हैं तो आपको पता नहीं चलता कि गाइस कहाँ पे क्या चीज़ चेक करना है, आप कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर आप ये करो वो करो, नहीं समझ में आता है गाइस। तो मैं इस वीडियो को आप अगर देखते हैं लास्ट एंड तक तो आपको एंडलेस सोल्यूशन मिलने वाला है। मिलने वाला है सैमसंग A50 गाइस। मैं वहां पे सैमसंग A50 का नेटवर्क सेक्शन पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं कि आपको क्या-क्या चीज चेक करना है। आपको उतने सारे बोर्ड में केवल और केवल कुछ चीजें ही चेक करनी है और आपको 110% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा गाइस। तो no service के ऊपर मैं वीडियो लेकर के आया हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। तो चलिए ये देखिए, हम यहाँ पे आपको दिखा देते हैं गाइस कि no service, ये हमारा सैमसंग का फोन है, ए पाँच सौ पाँच एफ ए फिफ्टी मॉडल है, जैसा गाइस आप देख सकते हैं। इसमें आपको क्या-क्या चीजें चेक करनी है मैं आपको सब कुछ step by step with proof, मतलब पीसीबी के साथ बताने वाला हूँ गाइस, और हर एक एंडलेस सोल्यूशन गाइस। तो वीडियो को लास्ट एंड तक जरूर देखिएगा गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। No service, अगर आपके पास A50 no service आता है, अगर आप ये स्टेप को फॉलो करते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि 100% आपका फोन 110% बनेगा ही बनेगा गाइस। तो ऐसे ही वीडियो और पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, जिससे हमारे नए Notification आपको मिलते रहे। तो चलिए मैं आपको बता दूं गाइस, no service में सबसे पहले आपको क्या चेक करना है। सबसे पहले आपको गाइस, सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपने फोन का बेसबैंड चेक करना है। बेसबैंड ओके होना चाहिए गाइस। अगर बेसबैंड ओके है तो आपको यहाँ पे आरएफ केबल को चेक कर लेना है कि हमारा आरएफ केबल जो है वो सही है कि नहीं है गाइस। आरएफ केबल के कारण भी हमारा no service problem इशू आ सकता है। अगर आपका बेसबैंड और आरएफ केबल ओके है तो आपको सेकंड स्टेप करना है गाइस। सेकंड स्टेप आपको क्या करना है गाइस, आपको तीन वोल्टेज चेक करना है। अब आप सोचेंगे कि अरे इतने सारे नेटवर्क सेक्शन में ये वोल्टेजेस हमें कहाँ चेक करने हैं गाइस, तो मैं ये सारा आपको बताने वाला हूँ गाइस। ये तीन वोल्टेज आपको चेक करना है। सबसे पहले आपको तीन वोल्टेज सबसे पहले आपको चेक करना है, कॉयल लगा हुआ है, एक कैपेसिटर और एक कॉयल, मतलब दो कॉयल पे आपको एक 1.8 1.8 चाहिए और एक वोल्टेज चाहिए आपको 1.2 वोल्टेज गाइस। तो ये आपको वोल्टेज, ये कैपेसिटर और ये कॉयल कहाँ पे लगे हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस। इतने बड़े बोर्ड में, ये देखिए, इतने बड़े बोर्ड में आपको इस कॉयल को कहाँ ढूंढना है, कहाँ पे नहीं ढूंढना है, तो मैं सारा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये हमारा देख सकते हैं गाइस A50 का बोर्ड है और ये देख सकते हैं ये हमारा नेटवर्क सेक्शन है गाइस। अब इसमें आपको कहाँ पे ढूंढना है, क्या करना है, ये सारा एक्सप्लेन मैं करने वाला हूँ। बहुत अमेजिंग वीडियो होने वाली है गाइस। तो चलिए फटाफट मैं आपको बता देता हूँ।
इतने सारे बोर्ड में आपको कहाँ पे भटकना नहीं है, स्टेप बाय स्टेप आपने बेसबैंड चेक कर लिया, आपने आरएफ केबल चेक कर लिया, उसके बाद हमें क्या करना है गाइस, अब हम आते हैं सीधा ये वाला जो कॉयल है हमें चेक करना है। तो मैं यहाँ पे आपको कॉयल को दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे मैं जाऊंगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और नेक्स्ट कर दूंगा। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ट्रांसमीटर आईसी लगी हुई है। तो यहाँ पे आईसी के अलावा यहाँ पे देख सकते हैं, अ, हमारा नेटवर्क सेक्शन हो गया, यू सेवन जीरो सिक्स सिक्स एक आईसी है। इस आईसी के पास आपको यहाँ पे 1.8 वोल्टेज चेक करना है। गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पे इस, अ, कॉयल पे 1.8 कैप्स यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है गाइस। उसके बाद अगर ये 1.8 आ रहा है तो इस कैपेसिटर पे भी आपको एक 1.2 वोल्टेज चाहिए। चलिए मैं इस कैपेसिटर को भी आपको दिखा देता हूँ कि कैपेसिटर कहाँ पे लगा हुआ है। नेक्स्ट करते हैं तो देख सकते हैं उसी आईसी के पास ये हमारा एक कैपेसिटर लगा हुआ है गाइस। यहाँ पर भी आपको मैं इतना जूम करके दिखा दे रहा हूँ, ये हमारा बोर्ड है, बोर्ड को आप मैच कर सकते हैं। ये हमारी पावर आईसी लगी हुई है गाइस। तो आप इसको जूम करेंगे, जूम करके आप देखेंगे तो इस कैपेसिटर पे हमें 1.2 वोल्टेज मिलना चाहिए गाइस। हमें इस कैपेसिटर पे 1.2 वोल्टेज मिलना चाहिए गाइस। अब तीसरा मैं आपको दिखा देता हूँ कि तीसरे कॉइल पे हमें कहाँ पे मिलना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे भी डबल क्लिक करते हैं और जाते हैं अपने लेआउट में और करते हैं पेस्ट और करते हैं नेक्स्ट। तो जस्ट उसी के ऊपर, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे जो आईसी लगी है, ट्रांसमीटर आईसी लगी हुई है, इसमें पास आपको क्या करना है, एक ये कॉइल, एक ये कॉइल और एक कैपेसिटर। इसमें हमें 1.8, इसमें हमारा 1.8 और इसमें हमारा 1.2 वोल्टेज आना चाहिए गाइस। ये देख सकते हैं ये तीन कॉइल, आपको इन तीन कॉइलों पे हमारा 1.8, 1.8 और यहाँ पे 1.2 वोल्टेज चाहिए मस्ट। अगर फिर चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ये तीन कॉइल हमने बता दिया गाइस। अगर ये तीन वोल्टेज आ रहे हैं, अगर ये तीन वोल्टेज नहीं आ रहे हैं गाइस, तब आपको क्या करना है, सीधा और सीधा आपको पावर आईसी चेंज करना है गाइस। ये देख सकते हैं पावर आईसी का नंबर है यू फाइव जीरो जीरो जीरो. अगर ये तीन वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं गाइस तो आप उनकी ट्रैक चेक करना है और सीधा ये तीन आईसीयू को आपको चेंज करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यू फाइव जीरो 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 ये उसकी पावर आईसी लगी हुई है। तो आपको इस पावर आईसी से वोल्टेज अगर नहीं मिलता है गाइस तो आप पावर आईसी रिप्लेस करना है, आपको चेंज करना है गाइस। तो ये आपका सेकंड सोल्यूशन था। तभी मैंने बोला गाइस कि आप वीडियो को एंड तक देखिएगा तो ये आपको शायद समझ में ना आता हो तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ गाइस। अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको नेटवर्क सेक्शन समझ में आया कि नहीं गाइस। नेटवर्क सेक्शन बहुत कंफ्यूज रहता है, बाकी अगर समझ में आया तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा हमें बताइएगा गाइस। तो आपने तीन वोल्टेज चेक कर लेना है, तीन वोल्टेज अगर नहीं आता है तो सीधा सीधा आपको पावर आईसी को चेंज करना है। अगर आपने इतना प्रोसेस कर लिया है गाइस तब आपको आना है, जब आपने गाइस ये चीज चेक कर लिया हो तब आपको वीसीयू चेक करना है गाइस। वीसीयू चेक करना है। वीसीयू मैं बता देता हूँ कहाँ पे लगाना है, 32 गीगा हर्ट्ज का यहाँ पे लगा होता है, गीगा हर्ट्ज का यहाँ पे लगा होता है 32 गीगा हर्ट्ज। अगर ये आपका वीसीयू भी खराब होगा तो भी आपका no service आता है गाइस। तो सेकंड आपने जब ये वोल्टेज चेक कर लिया, आईसी चेंज कर दिया, उसके बाद आपको वीसीयू चेक करना है। ये फ्रीक्वेंसी जनरेट करता है गाइस बत्तीस में गीगा हर्ट्ज की। तो अगर ये आपने चेक कर लिया, अगर ये सही है नहीं सही है तो आपको ये रिप्लेस करना है। तो चलिए मैं बता देता हूँ कि आपका वीसीयू कहाँ पे लगा हुआ है गाइस। ये जो वीसीयू है ये पावर आईसी के जस्ट ऊपर लगा हुआ है।
ये आप देख सकते हैं वीसीयू हमारा जस्ट पावर आईसी के ऊपर लगा हुआ है गाइस। तो ये इतने सारे बोर्डों में आपको नेटवर्क सेक्शन फाइंड आउट करना है। मैं ऐसे ही डेली एक वीडियो लेकर के आपके लिए आ रहा हूँ हार्डवेयर सॉफ्टवेयर ईएमसी से रिलेटेड एंडलेस सोल्यूशन गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर दिया है। आपको यहाँ पे क्या करना है, इस वीसीओ को चेक करना है कि आपका ये वीसीओ बत्तीस गीगाहर्ट्ज का है कि नहीं। नहीं है तो गाइस इस सिंपल सी बात है, इस आईसी को हम चेंज करेंगे, वीसीओ को हम चेंज करेंगे। सबसे पहले हमने वोल्टेज फाइंड कर लिया, आईसी चेंज कर लिया, नहीं हुआ तो हमें वीसीओ चेंज करना है गाइस। यहाँ पे आपका वीसीओ लगा है, इस वीसीओ को चेंज करना है। उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं रिप्लेस। आपको यहाँ पे अगर आपने इतना प्रोसेस कर लिया है, आपने अपना बेसबैंड चेक कर लिया, आपने अपना R F I C, R F cable को चेक कर लिया, और फिर उसके बाद आपने तीन वोल्टेजेस को देख लिए, फिर उसके बाद आपने देखा कि आपने पावर आईसी भी रिप्लेस कर ली, उसके बाद आपने वीसीयू को भी रिप्लेस कर लिया। उसके देन अगर ये नहीं होता है गाइस, तब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस आईसी को रिप्लेस करना है गाइस। आईसी को यहाँ पे रिप्लेस करना है। ये आईसी लगी हुई है हमारा यहाँ पे, इस आईसी को आपको लास्ट में आपको रिप्लेस करना है गाइस। तो आपका no service problem hundred and ten percent आ जाएगा। ये जो आईसी है ट्रांसड्यूसर आईसी है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ, ये जो आईसी है गाइस, ये हमारे ट्रांसमीटर की आईसी है जो आरएफटीएस को कन्वर्ट करता है। सारी चीजें इस आईसी को आपको no service आ रहा है तो इस आईसी को आपको चेंज करना है गाइस। जैसा कि ये मैंने आपको बताने की कोशिश की, ये आपका नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड no service से रिलेटेड आपका ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। आपको सबसे पहले इन तीन, दो कॉयल और एक कैपेसिटर पे 1.8, 1.8, 2.1.2 चेक करना है। उसके बाद नहीं होता तो पावर आईसी चेंज करनी है, उसके बाद नहीं होता तो आपको वीसीओ चेंज करना है, उसके बाद नहीं होता तो आपको गाइस यहाँ पे इस आईसी को, ट्रांसमीटर आईसी को चेंज करना है गाइस। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। ये वीडियो मैंने जो आपको बताया नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड A50, ऐसे ही मैं काफी वीडियो लेकर के आता रहूंगा। तो गाइस अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.